हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपका एग्ज़ाम है 23 जनवरी को UP TET का, तो हम अपने चैनल पर दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट बुक्स की सीरीज़ स्टार्ट कर चुके हैं। जैसा कि हिंदी में हमने आपको घटना चक्र स्टार्ट करी है, डेली आपको घटना चक्र के वीडियोस देखने को मिलेंगे, एग्जाम तक कंप्लीट बुक कराई जाएगी। साथ में दोस्तों आज आपके लिए यूथ कंपटीशन टाइम्स की मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक जो है आपकी CDP से रिलेटेड, अगर थोड़ी भी तैयारी आपने अपने UP TET या किसी भी टीचिंग एग्जाम में की है तो आज इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा इस बुक से आपका कितना क्वेश्चन एग्जाम में आता है, क्योंकि इसमें सारे के सारे प्रीवियस क्वेश्चन हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्वेश्चन रखे गए हैं। साथ में दोस्तों पूरी तरीके से एक्सप्लेनेशन के साथ जो भी इसमें दिया गया है सब कुछ हम अपने चैनल पर वीडियो के माध्यम से पढ़ेंगे। तो अगर आप 23 जनवरी के लिए तैयारी कर रहे हो तो डेली एक वीडियो आपको देखने को मिलेगा CDP का, बस इसको पढ़ लीजिए आप, आपके एग्जाम में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे। 28 नवंबर को भी इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आया था, चाहे वो डायरेक्ट क्वेश्चन से हो या फिर उसकी जो थ्योरी दी गई है उसका जो एक्सप्लेनेशन किया गया है उससे रिलेटेड। इसके अलावा आपके लिए आज से मैं साइंस की, साथ में दोस्तों जियोग्राफी और आपके पर्यावरण की भी बहुत ही बेहतरीन घटना चक्र की किताबों से सीरीज स्टार्ट करूंगा, जैसे कम समय में आप अपनी बेहतर तैयारी कर पाएँ। और मैथ्स में आपको यूथ कंपटीशन टाइम्स की बुक पूरी सोल्यूशन प्रोवाइड कराऊंगा, साथ में नोट्स भी देता रहता हूं आपको अपने चैनल पर, तो आप बस चैनल पर बने रहें। तो चलिए दोस्तों, पहला आज का ये टॉपिक मैंने उठाया है यहाँ पे, विकास की अवधारणा और अधिगम के साथ उसका संबंध। इसमें TOP 30 QUESTIONS मैंने लिए हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस को देखने के बाद बहुत ही अच्छा फील करोगे कि हाँ, इस बुक से हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए, क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलेंगे। तो चलें, पहला ही क्वेश्चन आपके सामने देखिए, UP TET के एग्जाम में 2020 में आया था। पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ मैं बताऊंगा, बस आपको वीडियो देखना है मोबाइल पकड़ के, हो सके तो मेन मेन पॉइंट भी नोट करते हुए चलिए, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। बच्चे की वृद्धि मुख्यतः संबंधित होती है। तो चलिए, आपको पता है बच्चे की वृद्धि मुख्यतः जो होती है वो संबंधित होती है उसकी शरीर से, मतलब शारीरिक विकास से। तो इसका राइट आंसर होगा शारीरिक विकास से। अब इसको यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लीजिए, वृद्धि और विकास बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि बच्चे की वृद्धि मुख्यतः दोस्तों शारीरिक विकास से संबंधित होती है। दूसरे शब्दों में कोशिकाओं की गुणात्मक वृद्धि ही अभिवृद्धि कहलाती है। देखिए, कोशिकाओं की गुणात्मक वृद्धि ही अभिवृद्धि कहलाती है, अथवा व्यक्ति के स्वाभाविक विकास को क्या कहते हैं, वृद्धि कहा जाता है। मानव अभिवृद्धि की प्रकृति के अध्ययन से यह ज्ञात होता है कि बालक के शरीर और व्यवहार के प्रमुख आकार प्रकार में से किस प्रकार परिवर्तन घटित होता है। गर्भाधान से लेकर शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था से होते हुए प्रौढ़ावस्था तक पहुंचने के दौरान को व्यक्ति के विभिन्न अंगों के जैसे कि आकार, लंबाई, भार आदि में आने वाले परिवर्तन को वृद्धि कहा जाता है। तो बस आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है कि जो अंगों में, जैसे अंग में जो परिवर्तन होते हैं, जैसे आकार का बढ़ना घट, ठीक है, लंबाई बढ़ना, भार का बढ़ना, कम होना, ये सब क्या है, एक प्रकार से वृद्धि होती है जो आपके शारीरिक विकास से रिलेटेड होती है। बस आप यहाँ से वृद्धि को पूरी तरीके से समझ पाए होंगे। कैसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ये चीज़ आपके माइंड में सेट हो गई होगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब देखिए बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन वृद्धि की विशेषता का प्रतिनिधित्व नहीं करता है। पहला ऑप्शन दिया गया है यह एक मात्रात्मक पहलू है। देखिए दोस्तों, वृद्धि एक मात्रात्मक पहलू है, ये बात बिल्कुल सही है, यह मापने योग्य नहीं है। अब यहाँ पे इन्होंने लिख दिया यह मापने योग्य नहीं है, जबकि वृद्धि को दोस्तों मापा जा सकता है। तो यहाँ पे नहीं वाला कथन पूछा है, इसलिए यही कथन आपका यहाँ पे सही होगा। यह जीवन पर्यंत नहीं है, बिल्कुल बात सही है, वृद्धि जीवन पर्यंत नहीं चलती है, विकास जीवन पर्यंत होता है। यहाँ पे देखिए यह केवल शारीरिक विकास को दर्शाता है, तो दोस्तों वृद्धि बिल्कुल शारीरिक विकास को ही दर्शाता है। तो यहाँ पे कथन जो गलत है वो ये वाला है। इसके अलावा हमारा क्वेश्चन करने का मेन उद्देश्य नहीं है, हमें उसको समझने का समझने का उद्देश्य है। तो समझिए उसको अच्छे से कि सामान्यतः व्यक्ति के स्वाभाविक प्रगतिशील परिवर्तन जिन पर शिक्षण या प्रशिक्षण का प्रभाव नहीं पड़ता। ये बात भी यहाँ पे ध्यान दीजिए कि वृद्धि पर शिक्षण और प्रशिक्षण का प्रभाव नहीं पड़ता, वृद्धि कहलाती है। वृद्धि की निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं, इन विशेषताओं को अपने माइंड में सेट कर लीजिए, वृद्धि से रिलेटेड क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। पहला है कि वृद्धि एक मात्रात्मक पहलू है, ध्यान रखिएगा इसे मापा जा सकता है। ठीक है, बड़े-बड़े चैप्टर आप पढ़ते होंगे वृद्धि एवं विकास के, बस चार लाइनों में वृद्धि को समाप्त करिए कि वृद्धि का संबंध शारीरिक परिपक्वता से है। जैसे जैसे आपकी बॉडी मैच्योर होती जाती है, समझिए कि वृद्धि हो रही है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो वृद्धि का संबंध शारीरिक परिपक्वता से है। वृद्धि एक निश्चित आयु के पश्चात रुक जाती है, जिंदगी भर आप लंबे नहीं होते रहते हो, अगर लंबे होते रहो तो फिर छत के ऊपर निकल जाओगे। जिंदगी भर आप मोटे नहीं होते रहते हो, फिर आपके कपड़े ही कभी नहीं कंफर्म होंगे। मतलब बातों को समझिए केवल कि वृद्धि में व्यक्तिगत भेद होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये पॉइंट लिखा है कि भैया एक लड़के की वृद्धि दूसरे तरीके की हो सकती है और एक लड़के की वृद्धि दूसरे तरीके से हो सकती है। तो ध्यान रखिए कि जो वृद्धि में व्यक्तिगत भेद होता है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आप बना ले जाओगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है कि वृद्धि के बारे में क्या सही नहीं है। चार ऑप्शन में से नहीं वाला सेट कर लीजिए आप अपना। पहला ऑप्शन है अभिवृद्धि शारीरिक होती है, भैया बिल्कुल होती है। अभिवृद्धि मात्रात्मक होती है, बिल्कुल होती है।
अभिवृद्धि मापनी होती है, बिल्कुल होती है। अभिवृद्धि जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती नहीं भाई साहब, अभिवृद्धि जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया बिल्कुल नहीं होती है। तो बात यहाँ पे नहीं वाला कर रहे हैं, तो इसी कथन को हम लोग क्या करेंगे, चुन लेंगे। लेकिन हम केवल यहीं पे ख़त्म नहीं करेंगे, अभी तो हम बहुत कुछ इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इसका कथन तो आपका डी सही होगा। अब यहाँ पे ये जो लाइन लिखी है इसमें ही आपका एक क्वेश्चन छुपा हुआ है कि वृद्धि विकास का ही भाग होती है। वृद्धि जो होती है दोस्तों वो डेवलपमेंट का ही भाग होती है, वृद्धि विकास में समाहित होती है। बात को ध्यान रखिएगा, वृद्धि विकास में ही समाहित होती है। अब बात करते हैं इनके अंतर के बारे में। यहाँ से आपको वृद्धि और विकास में जो अंतर से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों वृद्धि शारीरिक होती है, बात को ध्यान रखिएगा, जबकि जो यह विकास होता है शारीरिक और मानसिक दोनों होता है। बात को ध्यान रखिएगा, केवल मानसिक में मत उलझे रहिएगा, शारीरिक एवं मानसिक दोनों होता है विकास। दोस्तों वृद्धि एक मात्रात्मक रूप से दर्शाया जाता है, वृद्धि को मापा जा सकता है, वही बात बोली जा रही है, मतलब मात्रात्मक रूप से दर्शाया जा सकता है, जबकि विकास इसे गुणात्मक रूप से दर्शाया जा सकता है। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे लिखी है, आपको इसी से तो क्वेश्चन बनते हैं, इतना आपको पता होगा। दोस्तों वृद्धि मापनी होती है, कैसी होती है? वृद्धि मापनी होती है। कहीं ये सारे पॉइंट एक जगह नोट कर लीजिए, जैसे कि आपका एग्जाम में जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आए आप आसानी से कर पाओ। तो वृद्धि दोस्तों मापनी होती है, जबकि विकास को मापा नहीं जा सकता। यह एक निश्चित आयु तक चलने वाली प्रक्रिया होती है वृद्धि, अभी मैंने आपको बताया, जबकि विकास एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। अब वृद्धि विकास पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए सारा का सारा क्लियर हो गया, तो इसका आंसर भी बता दिया। अब आइए दोस्तों विकास का अर्थ एवं विशेषताओं से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। ये देखिए यूपी टेट के पेपर टू में पूछा गया है। पेपर वन हो, पेपर टू हो, या फिर सुपर टेट हो, या कोई भी हो, इस बुक से अलावा क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेंगे। पहला प्रश्न देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? पहला कथन, सीखना व्यवहार में परिवर्तन की प्रक्रिया है। चीज़ों को सीखते हो तो आपके व्यवहार में परिवर्तन हो जाता है। आप अच्छी चीज़ें चीज़ों को सीखोगे तो आपका व्यवहार बढ़िया हो जाएगा। बहुत सी चीज़ें नहीं सीखोगे तो व्यवहार में परिवर्तन नहीं होगा। तो सीधी सी बात है भाई, सीखना व्यवहार परिवर्तन की प्रक्रिया है। पूछा गया सत्य नहीं है, ये कथन तो हमको सत्य लग रहा है, बिल्कुल सत्य है। दूसरा दिया गया है वृद्धि एक जैविक प्रक्रिया है। बिल्कुल वृद्धि आपके शरीर से रिलेटेड है तो एक जैविक प्रक्रिया है, ये कथन भी सही है। दूसरा तीसरा कथन दिया है विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया है। अभी इतनी देर तक हम लोग पढ़ क्यों रहे थे, इसीलिए तो पढ़ रहे थे कि क्वेश्चन सही कर पाएँ। विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया नहीं है, विकास को मापा नहीं जा सकता। हमको नहीं वाला कथन सेट करना है तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे, चुन लेंगे। आगे दिया है विकास एक लक्ष्योन्मुख प्रक्रिया। बिल्कुल भाई विकास एक लक्ष्योन्मुख प्रक्रिया है। तो यहाँ पे देखिए सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कशन दिया गया है, इसको देखें अच्छे से कि विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया है, यह कथन असत्य है।
क्योंकि शरीर के गुणात्मक परिवर्तनों को विकास कहा जाता है, जबकि अन्य सीखना व्यवहार परिवर्तन की, जैसे कि अन्य जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जैसे कि सीखना व्यवहार परिवर्तन की एक प्रक्रिया है, वृद्धि एक जैविक प्रक्रिया है तथा शिक्षा एक लक्ष्य उन्मुख प्रक्रिया है, ये सभी कथन तीनों सही हैं। विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया है, ये वाला कथन सही नहीं है, वही हम लोगों ने चुन लिया। अगले प्रश्न पे आइए कि मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। इतना ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है, जिसको देखो यही पढ़ाता रहता है दोस्तों। विकास आपका शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक होता है। तो बस यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन ही I think दिया गया है कि भाई शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक होता है। तो अब इसको हम थोड़ा सा डिटेल में अच्छे से देख सकते हैं कि मानव का विकास प्रत्येक क्षेत्र में साथ साथ होता रहता है। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए। दोस्तों जो विकास होता है वो साथ साथ होता रहता है सभी क्षेत्रों का, साथ ही साथ उनमें आपस में सामंजस्य भी स्थापित होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, वे एक दूसरे के पूरक के रूप में कार्य करते हैं। तीनों लाइनें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो चारों आपने क्षेत्र पढ़े हैं उनका आपस में संबंध होता है, साथ साथ उनका सामंजस्य भी होता है, एक दूसरे के पूरक के रूप में कार्य करते हैं। इन बातों को ध्यान रखिएगा। आगे देखिए कि मानव विकास में सबसे महत्वपूर्ण होता है दोस्तों शारीरिक विकास। यहाँ भी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएगा कि मानव शरीर में, मानव विकास में दोस्तों सबसे ज़्यादा शारीरिक विकास जो होता है इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहले तो यही होता है ना, इनमें मानव किसी भी कार्य को करने के लिए शारीरिक रूप से तैयार होता है। जब आप शारीरिक रूप से ही तैयार नहीं होगे तो आपका विकास क्या होगा। उसके बाद वह क्षेत्र के बारे में जानकारी लेकर और उसे अपने संज्ञान में लाकर उस पर विचार करता है। जब आप शारीरिक रूप से पूरा सही होगे, परिपक्व धीरे धीरे होने लगोगे, तब चीज़ों को अपने संज्ञान में लाओगे, उसके बाद उस पर अपने विचारों को सोच समझकर उसे प्रस्तुत करोगे। अंत में सामाजिक विकास की आवश्यकता होती है। देखिए कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है, सब कुछ आप विकास के क्षेत्रों के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए अगले प्रश्न में आइए, मानव जाति में विकास होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। किशोरावस्था के अंत तक बिल्कुल नहीं, बाल्यावस्था के अंत तक बिल्कुल नहीं, प्रौढ़ावस्था के प्रारंभ तक बिल्कुल नहीं, जीवन पर्यंत। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, मानव जाति में जो विकास होता है वो जीवन पर्यंत चलता रहता है, जीवन भर चलता है। तो इसका राइट आंसर होगा जीवन पर्यंत, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कि विकास एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, मानव के भ्रूणावस्था से हो प्रारंभ होकर मृत्यु तक चलती रहती है। इस विकास की अवस्था में निम्न स्तर होते हैं। पहली भ्रूणावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था एवं वृद्धावस्था। तो ये बातें तो आपको बहुत अच्छे से पता ही होंगी। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास के व्यापक आयामों की सही व्याख्या करता है। वही बात हो गई फिर से, शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक। अब इसको देखने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन रिपीट हुआ है तो इसका right answer option number D कर देते हैं।
फिर हम यहाँ पे देख लेते हैं एक चीज़, यहाँ पे हम देखिए एक्सप्लेनेशन जरूर देखेंगे। विकास की विभिन्न आवश्यकताओं अवस्थाओं में बालक बालिकाओं के व्यवहार में विभिन्न प्रकार के अनेकानेक परिवर्तन होते हैं। बालक बालिकाओं के व्यवहार में होने वाले परिवर्तनों के आधार पर विकास को अंग्रांकित आयामों में विभक्त किया गया। मतलब कहने का है शारीरिक विकास का क्षेत्र होता है, सामाजिक विकास का क्षेत्र होता है, मानसिक, संवेगात्मक। अब आप सोच रहे होंगे कि शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक, ये तो हमने देखा है दोस्तों। ये नैतिक भी जो होता है सामाजिक के अंतर्गत ही आ जाता है, और ये जो आपका मानसिक होता है वे संवेगात्मक के अंतर्गत ही आ जाता है। तो ये सब भी विकास होते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट हमारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आप देख चुके हो। चलिए अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। बताइए कौन सा कथन सही नहीं है। विकास एवं वृद्धि एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। देखिए दोस्तों पर्यायवाची कहना बिल्कुल गलत है। अभी पीछे हम लोगों ने देखा कि वृद्धि विकास का ही आयाम है, तो यहाँ पे पर्यायवाची कहना बिल्कुल गलत हो जाएगा। आगे क्वेश्चन के कथन देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चन आपके डाउट क्लियर होंगे कि विकास एक सतत प्रक्रिया है। बहुत ज़्यादा फेमस कथन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों विकास एक सतत प्रक्रिया है। वृद्धि देखिए विकास का ही भाग है, वृद्धि जो है विकास का ही भाग है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ना कि वृद्धि विकास का पर्यायवाची है। इस बात को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। विकास कार्यक्षमता, कार्यकुशलता और व्यवहार में आने वाले गुणात्मक परिवर्तनों को प्रकट करता है। ये बात बिल्कुल इजी सी सही सी बात है। विकास एवं वृद्धि एक दूसरे के पर्यायवाची दोस्तों नहीं है, क्योंकि विकास सतत चलने वाली प्रक्रिया है जो व्यक्ति के व्यवहार एवं कार्य के गुणात्मक वृद्धि से संबंधित होती है, जबकि वृद्धि निश्चित समय तक चलने वाली प्रक्रिया है जो शारीरिक एवं मात्रक परिवर्तन है। तो आप बताइए, जब वृद्धि जीवन पर्यंत चलती नहीं है, विकास जीवन पर्यंत चलता है, तो एक दूसरे के पर्यायवाची कैसे हो गए? बात को समझ गए। चलिए अगला प्रश्न आइए। विकास का एक अधिगम है, सॉरी विकास का एक अधिनियम है कि विकास प्रतिमान के विभिन्न काल में खुशी भिन्न भिन्न होती है। इन्होंने कहा जब विकास होता रहता है तो उसके विभिन्न कालों में जो खुशी होती है भिन्न भिन्न होती रहती, इस अधिनियम के अनुसार। अब ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा और अजीब टाइप का क्वेश्चन है, इससे एक आपको चीज़ याद करनी पड़ेगी। पहला दिया गया है कि जीवन का प्रथम वर्ष सबसे खुशी का काल होता है, ठीक, चलिए हटाइए इसको। वयः संधि काल एवं जीवन का प्रथम वर्ष भी जीवन का सबसे अधिक खुशी सुखी का काल होता है, खुशी का सॉरी काल होता है, इसको हटाइए। वयः संधि काल जीवन का सबसे अधिक दुखी काल होता है। अब यहाँ पे आइए, ये वाला कथन थोड़ा सा समझ लीजिए, बस आपका आंसर कौन सा सही है उससे मतलब मत रखिए। देखिए जीवन का प्रथम वर्ष सबसे अधिक खुशी का, जैसे कि शैशवावस्था, ये सब जो जीवन का प्रथम वर्ष है वो सबसे अधिक खुशी का एवं वयः संधि काल सबसे दुखी काल होता है। अब यहाँ पे आपने प्रथम वर्ष तो बात समझ गए होंगे, बात समझ में नहीं आ रही होगी आखिर ये वया संधि काल क्या है। इसी के लिए अब हम पूरे एक्सप्लेनेशन को अच्छे से देखते हैं, चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी कि मानव जीवन का सबसे आरामदायक तथा खुशी का काल जन्म के प्रथम वर्ष को माना जाता है, क्योंकि इस अवस्था में बालक दुख की भावना से अनभिज्ञ होता है, जबकि वह संधि काल संघर्ष का काल माना जाता है। अब समझिए ये क्या है, क्योंकि इस अवस्था में बालक एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाता है तथा समायोजन की क्षमता में कमी के कारण तनाव का सामना करना पड़ता है। मतलब जैसे बाल्यावस्था, जैसे आप शैशवावस्था से तो बाल्यावस्था में जा रहे हो, बाल्यावस्था से जैसे आप सीधे किशोरावस्था में जा रहे हो, तो ये जो बीच का समय होता है ये दोस्तों उसको वया संधि काल कहते हैं। बहुत सारे परिवर्तन होते हैं इसमें, समायोजन की क्षमता आपकी कम होती जाती है, इसलिए दोस्तों ये सबसे दुख का काल, संकट काल इसको माना जाता है। तो इस बात को आपको अच्छे से क्या करना है, ध्यान देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के संबंध में सही नहीं है। विकास की बात करी जाएगी। अब देखिए इसको, विकास प्रतिमानों की कुछ निश्चित विशेषताओं की भविष्यवाणी की। देखिए दोस्तों ये वाला कथन भी आपको बहुत अच्छे से समझना है। इसको लोग थ्योरी में पढ़ा देते हैं कि देखिए हमको ये चीज़ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को सुनिए। देखिए विकास प्रतिमानों की कुछ निश्चित विशेषताओं की भविष्यवाणी, बच्चे को देख करके थोड़ी सी भविष्यवाणी कर लेते हैं। बच्चा बहुत बचपन में खेलता कूदता करे भैया ये बहुत शरारती होगा, बच्चा पढ़ता या किताबें किताबें लेकर बैठने लगता है कि भैया ये बहुत पढ़ीसा होगा। तो कहते हैं ना विकास प्रतिमानों की कुछ निश्चित विशेषताओं की भविष्यवाणी की जा सकती है, ये कथन सही है। विकास का उद्देश्य वंशानुगत संभाव्य क्षमता का विकास करना है। विकास का उद्देश्य वंशानुगत संभाव्य क्षमता का, देखिए यहाँ पे क्षमता, संभाव्य क्षमता वो भी बोल दिया, ये बात इसलिए यहाँ पे सही हो जाएगी। विकास के विभिन्न क्षेत्रों में संभाव्य खतरे नहीं है, ये बिल्कुल गलत बात है भाई। विकास के विभिन्न क्षेत्रों में संभाव्य खतरे माने गए हैं, तो यहाँ पे ये कथन गलत हो जाएगा। चौथा कथन है प्रारंभिक विकास बाद के विकास से अधिक महत्वपूर्ण है, ये भी कथन आपके माइंड में सेट हो जाना चाहिए कि प्रारंभिक विकास बाद के विकास से महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पे आप बातों को समझ चुके हो, यहाँ पे थोड़ा सा देखिए दिख नहीं रहा, फिर भी आपको मैं पढ़ा देता हूँ कि विकास के विभिन्न क्षेत्रों में संभाव्य खतरे नहीं होते हैं। यह कथन गलत है क्योंकि विकास के क्षेत्र में खतरे की संभावना होती है, जितने भी क्षेत्र आपने अभी पढ़े थे। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, आखिर विकास का अर्थ क्या है। पहला ऑप्शन दिया है परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, दूसरा ऑप्शन दिया है अभिप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला। केवल अभिप्रेरणा यहाँ पे दे दी, क्या मोटिवेशन की वजह से ही केवल विकास होता है? अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाली परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, क्या केवल अनुभव और अभिप्रेरणा ही इंपॉर्टेंट है? अब यहाँ पे आइए, सबसे अच्छा परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला को दोस्तों विकास हम कहेंगे तो राइट आंसर इसका ये हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से देखिए कि विकास एक परिवर्तन है, इसमें उत्तरोत्तर गुणात्मक वृद्धि होती है। समय की दृष्टि से व्यक्ति में जो परिवर्तन दृष्टिगत होते हैं वे विकास कहलाते हैं। विकास मानव के शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वता के साथ उसके अनुभवों के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की एक श्रृंखला है जो जीवन तक चलती रहती है। बात को समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए। विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कथन सत्य नहीं है बताना है। विकास की प्रत्येक अवस्था में अपने खतरे हैं, ये कथन सत्य है। विकास उकसाने बढ़ावा देने से होता है। भैया विकास अगर आप किसी को उकसा रहे हो, किसी को केवल बढ़ावा दे रहे हो तो भैया उसका विकास नहीं होगा, भड़क जरूर जाएगा। विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। ये वाली लाइन तो इतनी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि बहुत बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में इससे बन जाता है कि विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। याद रखिएगा, विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी विशेषताएं होती हैं, बिल्कुल बात सही है। तो जो सही नहीं है वो ये वाला है कि विकास उकसाने बढ़ावा देने से होता है, ये कथन सही नहीं है। अब यहाँ पे आइए थोड़ी विशेषताएं देख लेते हैं विकास की। देखिए दोस्तों, विकास सांस्कृतिक एवं वातावरणीय परिवर्तनों से प्रभावित होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। विकास के प्रत्येक अवस्था की अपनी विशेषताएं होती हैं, विकास के प्रत्येक अवस्था में अपने खतरे होते हैं, अर्थात विकास को सही दिशा नहीं दी गई तो नकारात्मक विकास उत्पन्न होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट है, देखिए तीनों के तीनों पॉइंट। चलिए अगले प्रश्न पे आइए। विकास में वृद्धि से क्या तात्पर्य है? वृद्धि का मतलब होता है दोस्तों ज्ञान में वृद्धि नहीं, संवेग में वृद्धि, वजन में वृद्धि, आकार, सोच समझ कौशलों में वृद्धि। आकार तो चलिए यहाँ पे समझ सकते हैं, ये वाले विकास से रिलेटेड दे दिया, बात यहाँ वृद्धि की हो रही है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, वजन में वृद्धि। अब यहाँ पे डिटेल में देखते हैं कि विकास में वृद्धि से तात्पर्य वजन में वृद्धि होता है, चूंकि वृद्धि मात्रात्मक होती है, एक निश्चित समय तक होती है, इसलिए वजन में वृद्धि को विकास में वृद्धि का माना जाता है। आगे देखिए दोस्तों, मानव विकास है। देखिए मानव विकास मात्रात्मक गुणात्मक दोनों है, कुछ सीमा तक अमापनीय है या ए और बी दोनों। तो मैंने बताया था इसको याद रखिएगा, केवल मात्रात्मक या विकास गुणात्मक में दोनों याद रखिएगा। तो दोस्तों मानव विकास जो होता है मात्रात्मक भी है गुणात्मक भी है, तो ऑप्शन ए और बी दोनों हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन डी पे यहाँ पे लगाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि मानव का विकास मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों रूपों में होता है। मात्रात्मक में लंबाई, भार, विभिन्न अंगों के आकार का बढ़ना आदि शामिल किया जाता है, जबकि गुणात्मक में योग्यता, क्षमता, वृत्ति, बुद्धि, व्यक्ति, रुचि, चिंतन आदि में परिवर्तन शामिल किए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए कि निम्नलिखित सूची, निम्नलिखित सूची में से बाल विकास में गुणात्मक परिवर्तन की पहचान करिए। दोस्तों वजन में बढ़ना क्या गुणात्मक परिवर्तन है, दृष्टि में बढ़ना गुणात्मक परिवर्तन है, बाल में बढ़ना गुणात्मक परिवर्तन है या दांत में? तो आप देख रहे हो ये तीनों चीजें शरीर से रिलेटेड हैं, जबकि दृष्टि एक गुणात्मक परिवर्तन की बात करी जा रही है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। यहाँ पे डिटेल में देख सकते हो कि बालकों के विकास में परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं, मात्रात्मक, गुणात्मक। वजन, बाल, दांत, लंबाई आदि मात्रात्मक परिवर्तन के अंतर्गत आते हैं, जबकि दृष्टि, सूझ, मानसिक योग्यता, क्षमता आदि गुणात्मक परिवर्तन के अंतर्गत आते हैं। परिपक्वता का अर्थ एवं अधिगम में संबंध। देखिए, परिपक्वता का अर्थ एवं अधिगम में संबंध निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से अधिगम संबंधी कौन सा सही नहीं है? चलिए, अधिगम संबंधी कौन सा सही नहीं है? इसे उचित वातावरण चाहिए। भाई अधिगम को उचित वातावरण बिल्कुल चाहिए। परिपक्वता से इससे कोई संबंध नहीं है, गलत बात। अधिगम का परिपक्वता से संबंध है। यहाँ पे आपसे पूछा सही नहीं है तो यही वाला आंसर हो जाएगा। बाकी देखिए, सहायक सामग्री अधिगम में मदद करती हैं, बिल्कुल करती हैं। अधिगम प्रक्रिया में अभिप्रेरणा महत्वपूर्ण है, बिल्कुल मोटिवेशन महत्वपूर्ण है। डिटेल में यहाँ पे देखिए कि अधिगम तभी सुचारू रूप से हो सकता है जब उचित वातावरण हो, अधिगम सामग्री हो तथा बालकों में अभिप्रेरणा स्तर विद्यमान हो, साथ ही बालक अपने आयु के हिसाब से परिपक्व हो, परिपक्व हो चुका हो। बात को समझिए, अधिगम तभी सुचारू रूप से हो सकता है जब उचित वातावरण हो, ठीक है, वातावरण उचित होना चाहिए, अधिगम सामग्री हो तथा बालकों में अभिप्रेरणा स्तर विद्यमान। अधिगम के लिए जो अधिगम के लिए उचित सामग्रियां हों वो भी होनी चाहिए, और बालकों में अभिप्रेरणा स्तर विद्यमान हो, मतलब बालक इनर मोटिवेट होने चाहिए, खुद से मोटिवेट होने चाहिए या उनको मोटिवेट करना आवश्यक है। साथ ही बालक अपने आयु के हिसाब से परिपक्व हो चुका, ऐसा नहीं है दो साल का बालक है उसको आप जो है लक्ष्मीकांत की पॉलिटी का ज्ञान दे रहे हो, ऐसा नहीं है। तो जब वो अपनी आयु के हिसाब से परिपक्व हो चुका हो तभी उसको अधिगम वाली चीज, मतलब अधिगम उसका सीखना उसका जो होता है उचित होता है। जब उस हिसाब से उसको जब चीज़ें दोगे तो वो ज़्यादा सीखेगा। आगे आइए, परिपक्वता एक उदाहरण है कि जब बालक सीखता है। देखिए परि कैसे जानोगे कि बच्चा परिपक्व हो गया, मैच्योर हो गया? चित्रांकन करना, पढ़ना, साइकिल चलाना या चलना। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन इसमें चलना, सबसे पहले चलना। परिपक्वता का एक उदाहरण है कि जब बालक चलना सीखता है। अब इसको डिटेल में यहाँ पे देखिए, कह रहे हैं परिपक्वता जो है एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। यह विकास और अनुभव के फलस्वरूप आती है परिपक्वता। परिपक्वता का एक उदाहरण है कि बालक चलना सीखता है तो वह धीरे-धीरे चलता, धीरे-धीरे चलता है, किंतु बाद में विकास और अनुभव के फलस्वरूप उसके चलने की गति में तीव्रता आती है। अब अगला प्रश्न देखिए, परि-, अधिगम एवं परिपक्वता के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला कथन है कि यदि मानव विकास केवल परिपक्वता से होता तो मनुष्य केवल निम्न स्तर तक ही सीमित रह जाते। सही बात है, अगर मैच्योरिटी के हिसाब से ही हम समझिए कि बालक जितना मैच्योर है उसी के हिसाब से उसका विकास हो रहा है, तब तो फिर मनुष्य केवल निम्न स्तर तक ही सीमित रह जाते। तो ये वाला कथन यहाँ पे सही है। बाकी कथन देखिए, वंशक्रम संभाव्य क्षमता की सीमा के कारण बालक एक निश्चित सीमा से आगे तक विकसित हो सकता है। ऐसा नहीं है कि वंशानुक्रम की संभावना जो आप लगा लेते हो कि माता-पिता इनके पढ़ने वाले हैं तो ये बच्चा भी पढ़ने वाला होगा, तो उस वो जो है बहुत निश्चित सीमा से ज़्यादा वो विकास कर लेगा।
ये सब बातें गलत हैं। बालक विकास की दृष्टि से सीखने के लिए तैयार नहीं है तब भी वे अधिक प्रयास द्वारा सीख सकते हैं। अभी मैंने बताया कि जब बच्चा तैयार ही नहीं है, ठीक है, बालक विकास की दृष्टि से जब सीखने के लिए तैयार ही नहीं है तो अधिक प्रयास करने से भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। बालक की अंतर्निहित शक्तियों को बिना समय विचारे विकसित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, बिल्कुल गलत बात है, बिना समय विचारे नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे जो सही कथन पूछना है वो आपका ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा। यहाँ डिटेल में देखिए, अधिगम एवं परिपक्वता दोनों ही तत्व मानव विकास के लिए महत्वपूर्ण कारक हैं। अधिगम की अनुपस्थिति में परिपक्वता मानव विकास को असंतुलित कर देती है तथा मानव केवल निम्नतर स्तर तक ही सीमित रह जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता परिपक्वता को अधिगम से अलग करती है। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता परिपक्वता को अधिगम से अलग करती है? यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। देखिए अगर हम बात करें परिपक्वता की और बात करें अधिगम की, तो अधिगम तो स्वाभाविक नहीं है बट परिपक्वता स्वाभाविक है। आप समझ रहे हो ना, नेचुरल है भाई परिपक्वता। तो यही बात कथन जो है इन दोनों को आपस में अलग करेगा कि भाई यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है या अभ्यास पर निर्भर करती है। देखिए परिपक्वता जो है अभ्यास पर निर्भर करती है और अधिगम, ये वाला कथन तो नहीं होगा यहाँ पे। इन्होंने फिर से क्वेश्चन देखिए क्या, निम्न में से कौन सी विशेषता परिपक्वता को अधिगम से अलग करती है? तो परिपक्वता की ये विशेषता होती है ना कि वह अभ्यास करने पर निर्भर करती है परिपक्वता, तो ये विशेषता ही नहीं है तो अलग क्या करेगा। यह प्रेरकों पर निर्भर करती है, परिपक्वता भी प्रेरकों पर निर्भर नहीं करती है, और यह जीवन पर निर्भर चलने वाली प्रक्रिया ये भी नहीं इसकी विशेषता है। तो इसकी विशेषता एक ये है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखते हैं कि परिपक्वता एक स्वाभाविक प्रक्रिया है परंतु अधिगम एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। इस स्तर पर परिपक्वता अधिगम से अलग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि सामान्य परिपक्वन से पहले प्रशिक्षित करना प्राय, मतलब बच्चा पूरी तरीके से परिपक्व नहीं हुआ है उससे पहले प्रशिक्षित करना मतलब क्या है उसका। कह रहे हैं कि पहला है कि सामान्य कौशलों के निष्पादन के संदर्भ में बहुत लाभकारी होता है, ऐसा नहीं है जब बच्चा परिपक्व ही नहीं है उसको आप प्रशिक्षित करने लगोगे उसके पहले से तो वो लाभकारी नहीं होगा। आगे कह रहे हैं कुल मिलाकर हानिकारक है, तो कुल मिलाकर हानिकारक कहना भी गलत है। दीर्घकालिक दृष्टि से लाभकारी होता है, ये भी गलत है। सही क्या होगा, डी ऑप्शन सही होगा कि लाभकारी हो या हानिकारी हो, हानिकारक हो, यह इस पर डिपेंड, डिपेंड करता है, निर्भर करता है कि प्रशिक्षण के किस प्रकार की विधि का प्रयोग किया। मतलब बच्चा छोटा है बाई चांस, उसको आप उसकी आयु से ज़्यादा चीज़ सिखाना चाहते हो तो हो सकता है वो सीख भी सकता है, लेकिन उसके लिए आपकी जो शिक्षण विधि होनी चाहिए वो एक प्रशिक्षण विधि जो होनी चाहिए वो एक बेहतरीन होनी चाहिए, बहुत ही ऐसी होनी चाहिए कि बच्चा हाँ सीख भी जाए। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी पे आ जाएंगे। ठीक है, बात को समझ गए। यहाँ पे थोड़ा सा देखते हैं कि प्रशिक्षण से प्राप्त परिपक्वता लाभकारक है या हानिकारक है, इस बात पर निर्भर करता है कि प्रशिक्षण के दौरान किस प्रकार की विधियों का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि साधन विधि से ही साध्य मतलब लक्ष्य का निर्धारण किया जाता है, इस बात को ध्यान रखिए। आगे देखिए दोस्तों, परिपक्वता का संबंध है, देखिए विकास से, बुद्धि से, सृजनात्मकता से, रुचि से। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं कि परिपक्वता का संबंध विकास से, तो विकास वह प्रक्रिया है जिसमें बालक मानसिक और शारीरिक रूप से परिपक्व की परिपक्वता की ओर अग्रसर होता है, इसलिए परिपक्वता का संबंध विकास से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए कि विकास का वही संबंध परिपक्वता से है, विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, UP TET के एग्जाम में पूछा गया है। देखिए विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का संबंध किससे है, प्रतिक्रिया से है। आपने उद्दीपन प्रक्रिया सब पढ़ा होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा इसको देख लेंगे तो आपकी बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि व्यक्ति का विकास क्रमिक रूप से होता है। जैसे जैसे व्यक्ति का विकास होता है वैसे वैसे उसमें परिपक्वता भी आती जाती है। ठीक इसी प्रकार जैसे कि उद्दीपन का संबंध प्रतिक्रिया से होता है, क्योंकि बिना उद्दीपन के प्रतिक्रिया नहीं हो सकती। हम लोग थॉर्नडाइक का जब सिद्धांत पढ़ते हैं तो वहाँ पे उद्दीपन पढ़ते हैं, प्रतिक्रिया पढ़ते हैं, है ना। बातों को समझिए, जैसे ये कुत्ता है तो वो प्रतिक्रिया कब करता है, जब उसके सामने हड्डी जैसे आती है तो ये उसके लिए उद्दीपन होता है। तो उसी तरीके से बात को यहाँ पे समझना है कि विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का प्रतिक्रिया से है। समझ गए। चलिए, परिपक्व विद्यार्थी, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन भाई। परिपक्व विद्यार्थी के क्या गुण हो सकते हैं? इस बात में विश्वास करते हैं कि उनके अध्ययन में भावनाओं का कोई स्थान नहीं, ये तो गलत बात है। अपनी बौद्धिकता के साथ साथ अपने सभी प्रकार के द्वंद्वों का शीघ्र समाधान कर लेते हैं, ऐसे होते हैं परिपक्व विद्यार्थी। तो ये वाला गुण उनमें पाया जाता है, सही हो जाएगा ये। दूसरा तीसरा देखिए, अपने अध्ययन में कभी-कभी भावनाओं की सहायता चाहते हैं, तो ये और ये जब ये गलत हो गया तो ये कैसे गलत सही हो जाएगा, दोनों एक ही चीज़ लिखी हुई है। कठिन परिस्थितियों में भी अध्ययन से विचलित नहीं होते, ये बात गलत है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कशन दिया गया है, देखिए कि परिपक्व विद्यार्थी अपनी बौद्धिकता के साथ साथ अपने सभी प्रकार के द्वंद्वों का शीघ्र समाधान कर लेते हैं। परिपक्वता का अर्थ है कि विकास की एक निश्चित अवस्था में बच्चे के कार्य करने योग्य हो जाते हैं जो इससे पूर्व करने में समर्थ नहीं होते हैं। अगला प्रश्न देखें, को डैश परिपक्वता कहा जाता है। पारिवारिक हस्तक्षेप को परिपक्वता कहोगे, सांस्कृतिक प्रभाव के कारण परिवर्तन को कहोगे, या फिर प्राकृतिक जैविक विकास को कहोगे, या पर्यावरणीय दबाव। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, प्राकृतिक जैविक विकास को ही परिपक्वता कहा जाता है। तो इसको यहाँ पे देखते हैं दोस्तों, परिपक्वता उन परिवर्तनों को इंगित करता है जो एक निर्धारित क्रम के का अनुसरण करते हैं।
अतः प्रधानता उस आनुवंशिक रूपरेखा से सुनिश्चित होते हैं जो हमारी समृद्धि एवं विकास में समानता उत्पन्न करते हैं। समानता प्राकृतिक जैविक विकास को परिपक्वता कहा जाता है, इस बात पे ध्यान रखिएगा। जैविक विकास में परिपक्वता का विशेष स्थान है। विकास क्रम में जब एक क्रिया अपने में पूर्ण हो जाती तभी दूसरी प्रारंभ होती है। ये भी ध्यान दीजिए कि जब विकास का जो क्रम होता है एक क्रमिक होता है सबसे पहली बात, और उसमें जब एक क्रिया पूर्ण हो जाती है तभी दूसरी क्रिया स्टार्ट होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि एक व्यक्ति मांसपेशियों का प्रयोग करना सीखता है और इसके कारण एक कौशल प्राप्त करता है, तो परिपक्वता के कारण एक कौशल प्राप्त करता है। राइट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर ए होगा। यहाँ पे डिटेल में देखिए, एक व्यक्ति मांसपेशियों का उपयोग करना सीखता है और इसके कारण एक कौशल प्राप्त करता है, यह परिपक्वता का एक उदाहरण है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि एक क्रिया का अपने में पूर्ण होना जिसके आधार पर नवीन क्रिया सीखी जा सकती है, परिपक्वता कहलाती है। विकास में परिपक्वता का अपना स्थान है। विकास क्रम में जबकि एक, एक क्रिया पूर्ण होने वही बात लिखी है जो भी हमने पीछे देखी थी। अगले प्रश्न पे आइए, निम्नलिखित में से क्या एक शिक्षक की परिपक्वता का सबसे अच्छा वर्णन करता है? बात यहाँ पे शिक्षार्थी की करी जा रही है। यह व्यक्तिगत विकास की एक सतत प्रक्रिया है। दोस्तों परिपक्वता भी जो है व्यक्तिगत विकास की एक सतत प्रक्रिया, याद रखिएगा। यह संज्ञानात्मक क्षमताओं से संबंधित है। विशिष्ट वातावरण की परिपक्वता में आवश्यकता होती है, कुछ विशिष्ट आयु में होता है, ये गलत सब कुछ है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए पे चले जाएंगे, तो इसको याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी आप एक्सप्लेनेशन इसका मत देखिए। आगे देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को, अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से, परिवार, समुदाय, विद्यालय, संचार के माध्यम से जो क्वेश्चन आए हैं कि विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक उचित है। पहला, विकास जन्म के साथ प्रारंभ होता है, समाप्त हो जाता है, गलत बात है, समाप्त नहीं होता है। सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ में विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है, ये मैंने बताया था, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। सामाजिक संस्कृत संदर्भ में विकास में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है, बिल्कुल सही होगा। विकास एकल आयामी है, गलत बात है। विकास पृथक होता है, ये भी गलत बात है। तो right answer option number B पे चले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए दोस्तों, अगला प्रश्न है के अलावा निम्नलिखित कारणों से खेल युवा बच्चों के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बात यहाँ पे के अलावा कर रहा है, मतलब खेल जो है वो विकास में कैसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है वो बताना है। वे अपने शरीर पर निपुणता प्राप्त करते हैं, बिल्कुल खेल के माध्यम से बच्चे अपने शरीर पर निपुणता प्राप्त करते हैं। उनकी इंद्रियों को उत्तेजित करता है, ये भी सही है। यह समय बिताने का एक सुखद तरीका, खेल को केवल समय बिताने के लिए सुखद तरीका ये कहना गलत है। तो यहाँ पे इसके अलावा पूछा गया है तो यही वाला हम सिलेक्ट कर लेंगे। आगे देखिए, ये नए कौशल हासिल करते हैं और सीखते हैं कि उन्हें कब उपयोग किया जाए। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि खेल समय बिताने का एक सुखद तरीका है के अलावा निम्नलिखित कारणों से ए, निम्नलिखित कारणों से यह युवा बच्चे के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जैसे वे अपने शरीर पर निपुणता प्राप्त करते हैं, यह उनकी इंद्रियों को उत्तेजित करता है, ये वे नौ नए कौशल हासिल करते हैं और सीखते हैं कि इन्हें कब उपयोग किया जाए। आगे है कि यह उनके सामाजिक, मानसिक, शारीरिक और नैतिक विकास में योगदान करता है। तो सब खेल के माध्यम से हो जाता है। आगे लास्ट क्वेश्चन, सेकंड लास्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बच्चे के विकास को प्रभावित करता है? अंतःस्रावी ग्रंथियां, पौष्टिक भोजन, रोग, चोट एवं उपयुक्त सभी। तो सभी प्रभावित करते हैं। यहाँ से इस क्वेश्चन को पूरी तरीके से डिटेल में पढ़ लीजिए, उसके बाद आपका ये क्वेश्चन हमेशा सही होगा कि बालक के विकास को प्रभावित करने वाले कुछ कारक नीचे दिए गए हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, पौष्टिक भोजन, रोग तथा चोट, वंशानुक्रम, शुद्ध हवा तथा प्रकाश, यौन विभेद, पारिवारिक परिस्थितियां, संस्कृत और बुद्धि आदि। तो इतने सारे कारक हैं जो विकास को प्रभावित करते हैं, इनको ध्यान रखिएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहे हैं आजकल अधिकतर विद्यालय में संभागी समूह के लिए प्राथमिक ध्यान आधारित होता है। मैं कहने का मतलब है जो विद्यालय हैं उनका जो संभावी मतलब जो आपस में पीयर ग्रुप्स होता है उनका, उसके लिए प्राथमिक ध्यान आधारित होता है। पहला देखिए क्वेश्चन, कहते हैं कि संभावी समूह के द्वारा समान आयु स्तर के बालकों के बीच आपसी समन्वय स्थापित करके उनको तथा और बेहतर बनाया जा सकता है, इसलिए विद्यालय में सर्वप्रथम इस पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। किस पर? आयु स्तर पर। मतलब एक ही आयु के बच्चों को एक साथ रखिए तो वो आपस में एक दूसरे से खूब सीखेंगे, तो इस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। तो दोस्तों I hope ये क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। मैंने पूरी आपके मेहनत करके इन क्वेश्चंस को समझाने के ट्राई किया है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से बुक में भी क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आप पढ़कर ही सब चीज़ें अच्छे से समझ सकते हो। और दोस्तों अगर हर राज्य के टेट के एग्जाम के क्वेश्चन, साथ में सी टेट और यूपी टेट के क्वेश्चन आप कर लेते हो तो आप कभी भी एग्जाम देने जाइएगा, उससे बाहर क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेंगे। बस आपको क्वेश्चन पढ़ने का तरीका यही रखना है कि चीज़ों को उसके जो समझना है, केवल रटना नहीं है क्वेश्चन को कि क्वेश्चन को आपने रट लिया तो आपका काम हो जाएगा, ऐसा नहीं है। प्रीवियस क्वेश्चन रटने नहीं है, उनको समझना है। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दोस्तों प्रेस कर लीजिएगा। साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही रखता हूँ, धन्यवाद।